अस्सलाम वालेकुम students, I am Zainab Fatima, your science teacher. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमने पिछले lecture में शुरू किया चैप्टर नंबर 10, जिसका टॉपिक था Light. उसमें हमने पढ़ा कि Light क्या होती है और वो कहाँ-कहाँ से हमें मिलती है। उसमें हमने ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स को पढ़ते हुए एक फिनोमेना Reflection का पढ़ा था। आज इसी फिनोमेना को हम कुछ डिटेल में पढ़ेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। Reflection of Light, इसकी डेफिनेशन आपके सामने लिखी है। Let me read it out for you. Reflection is the change in the direction of light when it strikes a surface. Reflection कहते हैं Light की डायरेक्शन चेंज होने को, और ये डायरेक्शन तब चेंज होती है जब Light किसी सरफेस से टकराती है। मतलब Light जब किसी सरफेस से स्ट्राइक करेगी और उसकी डायरेक्शन चेंज होगी, मतलब वो बाउंस बैक करेगी, इसका मतलब ये है कि वो रिफ्लेक्ट की है। अब इसमें मैंने सरफेस को अंडरलाइन किया है क्योंकि सरफेस हर तरह का Light को रिफ्लेक्ट नहीं करता। रिफ्लेक्ट करने के लिए सरफेस का स्मूथ होना और नॉन एब्जॉर्बेबल होना बहुत ज़रूरी है। अगर तो कोई सरफेस Light को एब्जॉर्ब कर लेगा, मतलब एक प्लास्टिक के ऊपर अगर हम Light मारेंगे तो वो रिफ्लेक्ट नहीं करेगी, मगर अगर हम किसी मिरर के ऊपर Light मारेंगे तो वो रिफ्लेक्ट करेगी। इसकी मैं एक कॉमन एग्जांपल आपको देती हूँ। If I am standing and my back is from a store, store room अपने घर में, मैं खड़ी हूँ और मेरे हाथ में टॉर्च है जो मैं ऑपोजिट डायरेक्शन में मार रही हूँ। मेरे पीछे स्टोर रूम है जहाँ पे बिल्कुल अंधेरा है, तो वहाँ Light मारने की वजह से पीछे रोशनी नहीं होगी। अगर मैं इसी Light की डायरेक्शन में अपने सामने मिरर रख देती हूँ तो मिरर से Light रिफ्लेक्ट करके बिल्कुल पीछे पड़ेगी और स्टोर रूम में भी रोशनी हो जाएगी। ये एक्सपेरिमेंट आप अपने घर भी कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि Light किस तरह से रिफ्लेक्ट करती है डिफरेंट सरफेसेस पे। Surface number 1 is plane and surface number 2 is rough. अगर तो सरफेस प्लेन होता है तो जितनी भी Light आपको इस एरो से समझ आ जाएगी कि Light इस वक्त सरफेस की तरफ जा रही है और ये Light सरफेस से वापस आ रही है। अब ये Light रेज जो सरफेस की तरफ जा रही हैं, जब प्लेन सरफेस पे पड़ेंगी, मतलब मिरर पे पड़ेंगी, तो रिफ्लेक्ट कर जाएंगी और रिफ्लेक्ट करके वो वापस आ जाएंगी बिल्कुल एक ही डायरेक्शन में। ये होगा जब प्लेन सरफेस होगा, मगर अगर यही सरफेस रफ होगा तो ये सब एक डायरेक्शन में वापस बाउंस बैक नहीं करेंगी। जैसा आपके सामने है कि तीन रेज गई, उन्होंने रफ सरफेस के ऊपर जो कि रिफ्लेक्टिव सरफेस था मगर रफ था, उसके ऊपर जब स्ट्राइक किया तो तीनों रेज डिफरेंट डायरेक्शन में चली गई। अब इसको हम कहेंगे that the light bounces back in the same direction, और इसके लिए हम कहेंगे that the light it diffuses away irregularly. Diffuse का मतलब होता है इधर उधर बिखर जाना। अब Light जा एक ही तरह से रही थी मगर वहां जाकर स्ट्राइक करके डिफ्यूज हो गई और डिफ्यूज करके डिफरेंट डायरेक्शंस में डिस्पर्स हो गई। ये दो तरीके थे Light के Reflection के। अब हम आगे जाके देखते हैं कि लॉ ऑफ Reflection क्या है। तो आइए शुरू करते हैं। Law of reflection, the angle of incidence is equal to the angle of reflection. अब एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Reflection क्या होता है, आपके सामने एक डायग्राम बनी है और इसकी हेल्प से मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, ध्यान से सुनिएगा। ये है वो Light जो सोर्स से आ रही है हमारे प्लेन सरफेस की तरफ। This is our plane surface and this is the light जो आ रही है सोर्स से। ये Light जो सोर्स से प्लेन सरफेस की तरफ आ रही है इसको हम कहते हैं इंसिडेंस रे। अब ये सोर्स से Light आती हुई होगी हमारी इंसिडेंट रे या फिर इंसिडेंस रे, और ये आके स्ट्राइक करेगी प्लेन सरफेस पे। जब प्लेन सरफेस पे स्ट्राइक करेगी तो ये है रिफ्लेक्टिव सरफेस और यहाँ से हमारी ये रे रिफ्लेक्ट कर जाएगी। रिफ्लेक्ट करने का मतलब है बाउंस बैक कर जाएगी। यहाँ से ये रे बाउंस बैक की, आपको ये एरो से पता चल रहा है कि ये रे यहाँ आ रही है और ये रे वापस जा रही है, मतलब बाउंस बैक की, तो इसको हम कहेंगे the reflected ray. एक है इंसिडेंट रे जो कि सोर्स से सीधा मीडियम की तरफ मतलब सरफेस की तरफ आ रही है, और दूसरी है रिफ्लेक्टेड रे कि जब वो सरफेस से स्ट्राइक करके इंसिडेंट रे वापस जा रही है तो उसको हमने नाम दिया है रिफ्लेक्टेड रे का। अब हम देखते हैं कि एंगल का इससे क्या ताल्लुक है। हम एंगल्स पढ़ते हैं मैथमेटिक्स में, उसके लिए मैंने एक रेड कलर की डॉटेड लाइन मतलब एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ की है जिसकी मदद से हम एंगल को मेजर करेंगे। आपको पता है कि स्ट्रेट एंगल होता है 90 डिग्री का। 90 डिग्री से आपने देखा कि जिस एंगल पे, मतलब फॉर एग्जांपल ये एंगल हम कहते हैं कि 60 डिग्रीज है, तो अगर 60 डिग्री पे आके प्लेन सरफेस पे हमारी इंसिडेंट रे ने स्ट्राइक किया है तो रिफ्लेक्टेड रे भी एग्जैक्टली 60 डिग्रीज पे ही रिफ्लेक्ट बैक करेगी। तो रिफ्लेक्ट बैक भी किया उसने 60 डिग्री पे। इसके एंगल को मेजर करने के लिए मैंने ये रेड कलर की डॉटेड इमेजिनरी लाइन ड्रॉ की है जिसको कहते हैं normal, and this is 90 degree. 90 degree मतलब नॉर्मल एक्सिस से हमने जब आने वाली रे का एंगल देखा तो 60 डिग्री था, जब वो रिफ्लेक्ट की तो उसका एंगल भी 60 डिग्री था। इसको कहते हैं the law of reflection. एक दफा दोबारा हम इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं।
Incident ray, the ray that strikes the surface, वो रे जो सोर्स से आ रही है सरफेस की तरफ और स्ट्राइक कर रही है, इसको हम कह रहे हैं the incident ray. The reflected ray, the ray that bounces back. Strike करने के बाद जब वो बाउंस बैक करती है तो इस रे को हम कहते हैं द रिफ्लेक्टेड रे। एंगल्स क्या थे? एंगल ऑफ इंसिडेंस वो एंगल है जिस एंगल पर हमारी इंसिडेंट रे ने सरफेस को स्ट्राइक किया, और एंगल ऑफ Reflection वो एंगल है जिस पे हमारी रे रिफ्लेक्ट हुई, और ये एंगल हम मेजर करते हैं एक नॉर्मल से। नॉर्मल नाम देते हैं हम इस रेड डॉटेड लाइन को जो 90 डिग्री पे होती है। तो उम्मीद है आपको ये बात भी समझ आ गई होगी। तो आइए चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप है the image formation in a mirror. अब हमने देख लिया कि Reflection किस तरह से होता है और रिफ्लेक्ट करके रे जब वापस जाती है तो दोनों का एंगल सेम होता है। इसको कहते हैं लॉ ऑफ Reflection. अब हम देखते हैं कि जब हम एक मिरर में इमेज देखते हैं तो वो किस तरह से फॉर्म होती है। आपके सामने एक डायग्राम ड्रॉ है। ये है आपका प्लेन मिरर। ब्लू कलर से जो मैंने आपको दिखाया है ये है आपका प्लेन मिरर। ये नॉर्मल मिरर है जो आपकी ड्रेसिंग टेबल पे भी लगा होता है जिसमें आप अपनी शक्ल देख सकते हैं। अब अगर इस तरफ एक बल्ब है और बीच में एक मिरर है और आप यहाँ से देख रहे हैं बल्ब को, तो आपको मिरर में बल्ब नजर आएगा और आपको लगेगा कि ये इमेज जो है बल्ब का बिल्कुल मिरर के पीछे है। ये होता है हमारा इमेज जिसको हम कहते हैं वर्चुअल इमेज। हम अभी इसको और डिटेल में पढ़ेंगे। इधर बल्ब मौजूद है और बल्ब की Light पड़ रही है मिरर के ऊपर। मिरर में हमें, यहाँ से हम देख रहे हैं, मिरर में हमें नजर आ रहा है बल्ब, मगर जो बल्ब एक्चुअली में यहाँ मौजूद है हमें नजर आ रहा है मिरर के पीछे, और इसको हम कहते हैं वर्चुअल इमेज। अब इस इमेज की कुछ क्वालिटीज हैं, पहले मैं आपके लिए रीड आउट करती हूँ। Image is formed by the divergence of light rays. Light rays पड़ रही हैं मिरर पे और वो डाइवर्ज कर रही हैं। डाइवर्ज करके एक्चुअल इमेज नहीं दे रही, हमें वर्चुअल इमेज दे रही है। Appears to be at the back of the mirror. अगर हम मिरर में देखें तो हमें देखने में ऐसा लग रहा है कि बल्ब इधर नहीं, मिरर के उस तरफ सेम ही डिस्टेंस पे मौजूद है। And it is laterally inverted. अब लेटरली इन्वर्टेड क्या होता है? अगर बल्ब लेफ्ट साइड पे है तो आपको मिरर के अंदर राइट साइड पे दिखाई देगा। अगर आप उल्टा लिखेंगे तो आपको अपसाइड डाउन मतलब सीधा नजर आएगा और सीधी चीज उल्टी नजर आएगी। इसकी एक बहुत कॉमन एग्जाम्पल है जो आपने बिल्कुल नोटिस नहीं की होगी। अब से आपने ये चीज नोटिस करनी है। जब भी आप ट्रैफिक जैम में फंसते हैं सिग्नल के ऊपर और कोई एम्बुलेंस आ रही होती है, आप अपनी मिरर में, कार के मिरर में देखें तो आपको उसके बिल्कुल फ्रंट पे लिखा हुआ नजर आएगा रेस्क्यू 1122।
अब आप ऐसा करें कि मिरर में मत देखें और मुड़ के अपनी आंखों से डायरेक्ट देखें, तब आपको पता चलेगा कि एक्चुअली ये वाला टेक्स्ट उल्टा लिखा गया होता है, ताकि ट्रैफिक में मौजूद गाड़ियां जब अपने शीशे में देखें तो उनको वो सीधा नजर आए और वो रास्ता दे दें। तो ये अब आपने ज़रूर ऑब्जर्व करना है और ऑब्जर्व करके आपको ये वाला कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छी तरह समझ आ जाएगा। तो अब आपको समझ आ गई कि एक वर्चुअल इमेज क्या होता है। फिर से मैं एक दफ़ा समराइज करके आपके लिए रिपीट करती हूँ। ये है एक प्लेन मिरर। जब आपके सामने प्लेन मिरर है और मिरर के इस तरफ एक बल्ब है, बल्ब की Light जब मिरर पे पड़ती है तो हमें उसका इमेज दिखाई देता है, मगर ये इमेज होता है लेटरली इन्वर्टेड प्लस ये इमेज होता है वर्चुअल। वर्चुअल का मतलब है the opposite of actual image. This is not the actual image, this is the opposite of actual image, क्योंकि हमें लग रहा है कि मिरर के दूसरी तरफ ये बल्ब है, हालांकि वो है इसी तरफ। प्लस अगर वो लेफ्ट पे है तो हमें राइट पे नजर आ रहा है, जिसको कहते हैं the lateral inversion. तो अब आपको ये बात भी समझ आ गई कि मिरर में हमें सीधी लिखी हुई चीज उल्टी क्यों नजर आती है। अब Reflection के लिए आपके पास काफी नॉलेज हो गया। अब इससे मिलती जुलती एक और टर्म है that we call refraction. Refraction और Reflection में क्या फर्क है, आइए देखते हैं। The refraction of light. The bending of light rays when it enters from one medium to another. Reflection क्या था? Reflection था कि जब Light आके स्ट्राइक करेगी it will bounce back, मगर Refraction होता है कि जब Light आके स्ट्राइक करेगी तो वो वापस बाउंस बैक नहीं करेगी, वो उससे पास थ्रू कर जाएगी। एक मीडियम से दूसरे मीडियम के अंदर Light एंटर हो जाएगी और जब एंटर होगी तो वो अपनी डायरेक्शन को चेंज कर लेगी। अब ये डायरेक्शन किस तरह चेंज होती है, पहले डायग्राम से देखते हैं। ये है हमारी इंसिडेंट रे, जिस तरह पहले थी हमारी इंसिडेंट रे, जो सोर्स से आती हुई रे है सरफेस की तरफ, उसको हम कहते हैं incident ray. Incident ray I, medium, this is the boundary between medium. और दो मीडियम्स को डिफाइन करने के लिए मैंने आपको एग्जाम्पल में यहाँ लिख दिया है air and this is water. तो आपने इमेजिन करना है कि Light रे आ रही है एयर में से और वो एंटर कर रही है वाटर को, मतलब सिंपली आप एक पानी के ग्लास में ऊपर से Light मार रहे हो तो वो होगा from air to water. It is changing one medium to another medium. तो इंसिडेंट रे जब आई, मीडियम चेंज हुआ, इस बाउंड्री से मीडियम चेंज हुआ और उसका एंगल भी चेंज हो गया। अब जब इसने स्ट्राइक किया मीडियम को, मतलब सरफेस बाउंड्री को, तो यहाँ का जो एंगल था वो डिफरेंट था। फॉर एग्जाम्पल अगर ये इमेजिनरी लाइन है तो आपके सामने है कि इंसिडेंट रे का एंगल है यहाँ, जबकि रिफ्रैक्टेड रे का एंगल है बिल्कुल डिफरेंट, जो कि है ये।
अब आपको पता चला इसी से कि law of reflection law of refraction बिल्कुल नहीं हो सकता। Reflection का लॉ ये है कि जिस एंगल से रे आएगी उसी एंगल से रिफ्लेक्ट करेगी, मगर Refraction में the angle of incidence is not equal to the angle of refraction. अब ये एंगल किस तरह से डिटरमिन किया जाता है और ये चेंज होता ही क्यों है, मैं आपको बताती हूँ। हमने पहले पढ़ा पिछले ही lecture में कि Light बहुत स्पीड से ट्रैवल करती है और एयर में इसकी स्पीड है 300,000 किलोमीटर पर सेकेंड। अब ये Light जब दूसरे मीडियम में एंटर करेगी तो स्पीड चेंज हो जाएगी, मतलब एयर में जो Light की स्पीड है वो वाटर में नहीं। वाटर है एक डेंसर मीडियम, इसका मतलब जब तेजी से Light एयर से आते हुए स्ट्राइक करती है सरफेस ऑफ वाटर को, तो अंदर एंटर होने से पहले ही उसकी स्पीड हो जाती है स्लो। अब Light तेजी से आते हुए जब सरफेस को टच करेगी तो एंगल हो जाएगा इंक्लाइंड, मतलब नीचे की तरफ। इसकी वजह यह है कि स्पीड हो गई है Light की स्लो और एंगल हो गया है चेंज। इस तरह होती है Refraction. अगर इसी तरह हम वाटर में नहीं भी Light को डालते, किसी ग्लास सरफेस में डाल देते हैं, तब भी यही होगा कि तेजी से आती हुई Light जब अपनी स्पीड चेंज करेगी तो एंगल भी चेंज हो जाएगा और रे ऑफ Light बेंड कर जाएगी। इस प्रोसेस को हम कहते हैं द Refraction ऑफ Light. अब आगे जाके हम इसकी डिटेल को स्टेप वाइज पढ़ेंगे। अभी के लिए इतना ही। इस lecture में मैं इस Refraction और Reflection के कॉन्सेप्ट को समझा चुकी हूँ। अगर आपको समझ नहीं आई तो ये lecture दोबारा सुने, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट आपके बहुत काम आने वाला है। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.